पंचगूर की अगर हम बात करें जैसा आपने कहा नौशकी चलिये 24 घंटे में पाकिस्तान की सेना ने दावा किया उन्होंने कंट्रोल कर दिया लेकिन ये एक रेड था बलोच फ्रीडम फाइटर्स उनके पास पाकिस्तान की मीडिया के मुताबिक नाइट विजिन डिवाइ ने उनके में गेट पर हमला किया और फिर दंदनाते हुए बलोच सेनिक या बलोच लिबरेशन आर्मी के लोग अंदर घुसे और फिर स्प्लिट कर गए कैम्प के अंदर और जगा जगा से उन्होंने पाकिस्तान की आर्मी को कई तरह से घेर के रखा इंगेज किया नूट पाकिस्तान ने आपचारिक तोर पर सुशान सरीन कंफर्म तो नहीं किया लेकिन ये भी कहा गया कि उन्होंने अपना पूरा एफसी हेटकॉर्टर जी ध्वस्त कर दिया चंद बलोच लड़ाकों को मारने के लिए सुशान सरीन बिल्कुर देखे अब गौरा पाकिस्तान की जो दुर्दशा है ना उसमें पाकिस्तान का जो मेंस्ट्रीम मीडिया है उसमें तो आपको कोई ख़बर नहीं मिलेगी आप जो भी ख़बर मिलती है आपको सोशल मीडिया के उपर मिलती है वो भी कब तक मिलेगी हमको पता नह गाने पे तुले हुए ये जो एक फासिस्ट हाकूमत है इसलामो-फासिस्ट हाकूमत है इम्रान breeki तो यह लगी हुई हुई है उसके ओपर लेकिन उसे कतय नजर क्या हवाई हमले हुए बिलकुल हुए और उसका एक विडियो प्रमान आपके साथ कई सारे विडियो प्रमान है कि हेलिकॉप्टर का इस्तमाल किया गिया क्या उन्होंने सारी की सारा जो कैम था उसको दुहस कर दिया गिया जो छोटी मोडी images आई हैं उससे यही महसूस हो रहा है कि यह हुआ और इनकी जो विफलता थी वो यह है अगर आप देखें बलोचस्तान एक बड़ा sparsly populated area है और उसमें चप्पे चप्पे पे पाकिस्तान की जो फौज है उसने अपनी चौकियां बनाई हुई है और वो humiliate कर जितना उन्हें जिस तरीके से उनको बेज़ती के साथ treat करते हैं उसकी कहानी एक अपनी ही है लेकिन हर चौकी पर उनको उतारा जाता है बसे से उनकी चेकिंग की जाती है यह तमाम चीजे हो रही है इसी के करके आपने देखा होगा कि कुछ हफते पहले गौदर में बहुत बड़ा एक demonstration भी हुआ प्रोटेस्ट मार्च भी हुआ जी यह चीज सारे के सारे बलोचस्तान में है अब उसके बावजूद अगर कितने नौत तो मेरे खाल वहाँ पर थे आपके पंचगूर में और साथ मेरे खाल जो यह freedom fighters थे वो नौशकी में थे अगर यह 16 लोग असला लेकर असला और भारी मादाद तादाद में असला लेकर के वहाँ पर पहुंच करके इस तरीके का एक attack माउंट कर सकते हैं जिसमें vehicle bone ID को लेकर के gate के ओपर पहले attack करके walk in करते हैं उनके पास सारा का सारा मैप है उस camp का सारा के सारे इतलाद है उनके पास तो फिर मेरे ख्या फिरू इसका ये है कि पाकिस्तान अब इतना बोखलाया हुआ है कि एक वो UAE को उनको ब्लेम कर रहा है कि ये UAE की साज़िश है कि UAE नहीं चाहता कि गौादर को सक्सेस्फुल हो इसलिए वो हमारे ओपर attack कर रहा है अब जिन से पैसा लेते हैं भीक मांगते हैं उनके ओपर वहाँ पर बैटके पापा जॉन के पीज़ा के फ्रैंचाइस बनाते हैं अमरीका में उस पर ये कभी बात नहीं करेंगे ये जितने पाकिस्तानी फौजी हैं जितनी इन्होंने चोरी चकारी वहाँ पर कि हुई है जो स्मगलिंग नेटवर्क से चलाते हैं पाकिस्तान की फ